दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ अंडा करी। अंडा करी बनाने के लिए मैंने अंडे लिए हैं, टमाटर, लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्ची। अंडे को हमने छील करके रख लिया है। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अंडा करी बनाने का सबसे आसान तरीका है और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। अंडा करी बनाने के लिए हम एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक बड़े चम्मच तेल डाल देंगे और अंडा को फ्राई कर लेंगे। हमने तीन अंडे लिए हैं, उन्हें अच्छे से हमें गोल्डन फ्राई करना है। जब हमारे अंडे गोल्डन फ्राई हो जाएंगे उसके बाद हम निकाल लेंगे। हमने सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में सब्जी बहुत अच्छी बनती है। जैसे ही हमारे अंडा फ्राई हो जाएंगे उसके बाद हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम उसी कढ़ाई में एक बड़े चम्मच जीरा डाल देंगे, हरी मिर्ची, तेज पत्ता और दालचीनी की लकड़ी। जब हमारे जीरा अच्छे से चटक जाएंगे उसके बाद हम अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट डाल देंगे और उसे अच्छे से पका लेंगे। जब हमारा मसाला तेल छोड़ने लगेगा उसके बाद हम पिसी हुई मसाले डाल देंगे, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी मिर्च पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा पानी डाल करके मसाले अच्छे से पका लेंगे। जब हमारे अच्छे से मसाले पक जाएंगे उसके बाद हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। हमने दो टमाटर लिए थे, पीस करके रख लिए हैं। टमाटर की प्यूरी का को भी हम पका लेंगे और एक चम्मच नमक डाल देंगे। जब हमारा मसाला कुछ ऐसा दिखने लगेगा, तेल छोड़ने लगेगा, उसके बाद हम अंडा डाल देंगे। जो फ्राई करके रखे थे वो अंडे डाल देंगे। और मसाला में मिला देंगे। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उतना ही पानी डाल दें। एक गिलास पानी डाल देंगे और इसे पाँच मिनट तक और उबाल लेंगे। इसके बाद हम काली मिर्च कुटी हुई डाल देंगे, कसूरी मेथी और धनिया पत्ती डाल करके अच्छे से मिला देंगे।
हमारी अंडा करी बनकर तैयार हो गई है। कितनी जल्दी अंडा करी बनकर तैयार हो गई है, बहुत आसान तरीका है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। गर्मा गर्म रोटी के साथ परोसें। अंडा करी बनकर तैयार हो गई है और धनिया पत्ती से गार्निश कर देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।